अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस डेजर्ट की रेसिपी, जिसको हम शकरकंदी से बनाएंगे। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक कर दें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए इस मज़ेदार खीर को बनाना शुरू करते हैं। खीर बनाने के लिए सबसे पहले हमें शकरकंदी को उबालना होगा। तो यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ की शकरकंदी ली है, जिनको अच्छे से धो लिया है। अब इन शकरकंदी को हम एक प्रेशर कुकर में रख देंगे और साथ में डाल देंगे पानी। पानी इतना डाल देंगे जिससे हमारी शकरकंदी आसानी से उबल जाए। और शकरकंदी उबालते टाइम आप इस बात का ध्यान रखें कि इसको ओवर कुक ना करें। तो अब कुकर की लीड लगाकर हम प्रेशर कुकर में दो विसिल लगा लेंगे और दो विसिल के बाद में आप देख सकते हैं शकरकंदी अच्छे से उबल गई है। तो देखिए यहाँ पर शकरकंदी उबल गई है, बहुत ही बढ़िया शकरकंदी उबल कर तैयार हुई है। ना तो ये हार्ड है और ना ही सॉफ्ट है। तो अब शकरकंदी को हम छील लेंगे। फ्रेंड्स, मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दिया करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो इस तरह से हम सारी शकरकंदी को छील लेंगे। शकरकंदी को छीलने के बाद में हम शकरकंदी को कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो शकरकंदी को मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मैश करने में क्या होता है, जो इसमें रेशे होते हैं वो उसी में मैश हो जाते हैं और कद्दूकस करने से जो रेशे होते हैं वो निकल जाते हैं। ये खीर इतनी टेस्टी बनती है और इतनी जल्दी बन जाती है, ना इसमें ज़्यादा मेहनत करना होती है, ना आपको ज़्यादा लगातार चलाना पड़ेगा। बस शकरकंदी को उबालना है और दूध के साथ पका लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अब हम कद्दूकस करी हुई शकरकंदी को एक पैन में डाल देंगे और साथ में इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ पर हमने 750 ml दूध का इस्तेमाल किया है, तकरीबन तीन गिलास दूध है। अब दूध डालने के बाद में गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता है। थोड़ा सा हमने kaser लिया है, इसको दूध में भिगो कर रख देंगे एक साइड में। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं खीर में अच्छे से एक उबाल आ गया है। अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर थोड़ी देर पकने देंगे। खीर को पकते हुए लगभग 10 मिनट हो चुके हैं और काफ़ी हद तक खीर गाढ़ी भी हो गई है। तो इसमें ऐड कर देंगे शक्कर। तो यहाँ पर हमने आधे कप शक्कर का इस्तेमाल किया है। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब शक्कर डाली है तो शक्कर पानी छोड़ती है, इसलिए थोड़ी देर खीर को फिर पका लेंगे।
गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया है। लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक खीर को पका लेंगे। खीर के फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए इसमें ऐड कर देंगे इलायची पाउडर और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे जो kaser को हमने भिगो कर रखा था, उस kaser वाले दूध को भी डाल देंगे और एक बार मिक्स कर देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त इलायची और kaser की खुशबू आ रही है खीर से। खीर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ऐसी ही खीर हमको चाहिए क्योंकि रखने के बाद में जब ये ठंडी होगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। आप खीर में अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स शामिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने काजू, बादाम और नारियल को काट कर डाला है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा करके सर्व करेंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही कम मेहनत में, बहुत ही कम सामान में इतनी मज़ेदार खीर बनकर तैयार हो गई है। तो इस सर्दी आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बेहद पसंद आएगी। जब ठंडी हो जाएगी तो हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। खीर अब थोड़ी ठंडी हो चुकी है तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं क्या पहले से ये गाढ़ी हो गई है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। ये खीर दिखने में जितनी टेम्पटिंग है, टेस्ट में भी उतनी ही अमेजिंग है। आप जिस किसी को भी ये खिलाएंगे तो वो आपकी तारीफ़ किए बिना रुकेगा नहीं। तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।